कन्नड़ लघु film Sunflower were the first ones to know को सतहत्तरवें Cannes फिल्म महोत्सव में La Cinef कैटेगरी में चुना गया। इस महत्वपूर्ण उपलब्धि पर फिल्म के निर्देशक Chidanand S Naik, DOP Suraj Thakur, production designer Pranav Khot, sound designer और संगीतकार अभिषेक कदम से बात की हमारी संवाददाता Shyama Mishra ने।
सतहत्तरवें संस्करण Cannes Film Festival में Bharat की भागीदारी इस बार काफ़ी अच्छी है। उसमें से एक मूवी है Sunflowers were the first one to know, जो La Cinef कैटेगरी में सिलेक्ट हुई है और उसके मेकर्स हमारे साथ में हैं, Chidanand Naik हैं जो डायरेक्टर हैं। आ, हम समझते हैं ये फोकटेल पे बेस्ड है, क्या है इसकी कहानी और यहाँ तक पहुँचना कितना एक हमारे लिए उत्साह गर्व की बात है।
वो कहानी ऐसा है कि एक दादी और नानी होता है जो सोचता है कि उसका मुर्गी से ही दिन होता है। So my film is based on that and coming here to Cannes is a great achievement and we feel very proud to be here representing India.
Okay. हम इस बार जैसे हम बात कर रहे हैं, जो स्टोरी मेकिंग है वो इवॉल्व होती जा रही है, हर जगह से हर रीजन से ये कहानी बन बन के आ रही है और हर जन एक फिल्म मेकर बन रहा है। ऐसे समय में आप कैसे देखते हैं कितना बदला हो, बदलाव आया है फिल्म मेकिंग में?
See, when we think about Indian films, every part of the culture is also Indian film. Now we are getting that recognition. So when I say it's a Kannada film, it's an Indian film.
सूरज हमारे साथ हैं, आपका क्या रोल है इसमें और वही बात फिल्म मेकिंग जब हो रही थी क्या क्या आप लोग ने चैलेंजेस फेस किए, क्या आपको ईज हुआ, किस तरीके से आप लोग यहाँ तक पहुँचे?
सो, मैं डीओपी हूँ ये फिल्म का एंड चैलेंजेस uh, हमारे काफ़ी हुए हैं फिल्म बनाने के because film school की फिल्म है तो काफ़ी रेस्ट्रिक्शंस होते हैं camera wise, location wise, lights wise. तो वी uh, हमको 50 किलोमीटर्स का रेडियस था, तो उसमें एक uh, ऐसा unknown location, unknown time period का लोकेशन हम लोग को ढूंढना था, तो वो थोड़ा सा मुश्किल था because film school Pune के सेंटर में है और around the institute it's almost city. So वैसा ढूंढना हमको काफ़ी मुश्किल था। तो हम, मैं और अभिषेक जो हमारे साउंड डिज़ाइनर है, हम लोग ऑलमोस्ट 50 से 60 गांव ढूंढे हैं एक लोकेशन मिलने के लिए। तो ऐसे काफ़ी सारे चैलेंजेस आए हैं।
पर ये शूट पुणे में हुई है?
यस, पुणे के नज़दीक पानशेत करके एक एरिया है, वहाँ पे हुई है।
आ, हमारे साथ प्रणव भी हैं। प्रणव, आपका क्या रोल है और ये बताएं कि जैसा ये बता रहे थे चैलेंजेस था, रात की फिल्म शूट हुई है, आ, क्या आप लोगों ने इनोवेशन लगाया यहाँ पर, कितनी टेक्नोलॉजी की इस्तेमाल की है?
सो, जैसे कि मैं इस फिल्म का प्रोडक्शन डिज़ाइनर था, तो कंप्लीट विजुअल नरेशन करना मेरा काम था। जब मेरे पास स्क्रिप्ट आया तो मुझे फर्स्ट इंटरेस्ट वहाँ से आ गया कि बाबा ये तो मेरे पास का स्टोरी है, क्योंकि मैं कर्नाटका बाउंड्री से बिलोंग करता हूँ। सो मुझे इंटरेस्ट आ गया, मैं उसके साथ जुड़ गया उस स्टोरी से। सबसे पहले मैं स्टोरी से कनेक्ट हो गया। लेकिन जब स्टोरी कर रहे थे तब सोचा कि यार चार दिन नाइट में शूट करना है, इतने सारे, जैसे सूरज ने बताया कि इतने सारे रिस्ट्रिक्शंस हमें होते हैं, उसमें शूट करना होता है।
सो, उसके साथ शूट कर रहे थे। जो हम रियल लाइफ एक्सपीरियंस कर रहे थे, जो रेफरेंसेस हमने लिए थे, हम उसके थ्रू काम कर रहे थे उसके ऊपर। सो, बहुत सारे रेफरेंसेस हमारे ऐसे थे कि हमने कुछ गूगल से वगैरह ज़्यादा उठाया नहीं था। हम मिल रहे थे बेसिकली हम कर्नाटका बाउंड्री के लोगों से हमने थोड़ा सा हेल्प लिया, स्पेसिफिकली फॉर ज्वेलरी और कॉस्ट्यूम के लिए होगा। तो ऐसे रेफरेंसेस हम या फिर हम हेल्प ले रहे थे बाकियों से। सो, एक बेस्ट थिंग थी कि बाकी लोग इसमें है, इन्वॉल्व है।
मैं अभिषेक से वही सवाल, क्या है रोल आपका? और हम बात करते हैं जब एफटीआईआई की, तो ऐसे में कि आप फिल्म बनाना सीख रहे हैं, आपकी फिल्म सीधे आ जाती है यहाँ पे, जो सबसे प्रतिष्ठित फिल्म फेस्टिवल्स में से एक मानी जाती है, वर्थ हो गया, क्या कहना चाहेंगे?
मैं इस फिल्म का साउंड डिज़ाइनर और म्यूज़िक कंपोज़र हूँ। तो मेरा काम इस फिल्म का एक फीलिंग जो है उस ज़माने का, एक फैंटेसी कहानी है, पुराने ज़माने की कहानी है, तो उसका एक फील लाना और इस स्टोरी में जो हो रहा है उसको सेल करना ऑडियंस को, वो मेरा काम है। और हम सबने इसमें लाइक जी जान लगा दी थी और बनाते हुए किसी ने सोचा नहीं था कि इसका क्या करना है, ये करना है, वो करना है। नहीं, हम हम सिर्फ इसको बनाने में बिजी थे, किसी ने सोचा नहीं था कि ये यहाँ पे आएगी। अभी भी थोड़ा अनरियल ही लगता है। <laughs> तो we are all very happy about it and मतलब let's see what it does.
हम उम्मीद ज़रूर करते हैं कि यहाँ पर ये फिल्म धूम मचाए और साथ ही जब वापस हमारे Bharat में आए तो हमें भी मौका मिले, सारे दर्शकों को भी मौका मिले इस अद्भुत क्रिएशन को विटनेस करने का। और जैसा कि हम इनके स्माइल से समझ पा रहे हैं, हमारे लिए, पूरे देश के लिए ये बहुत बड़ी बात है। वही बात उम्मीद ये है कि यहाँ Cannes Film Festival में ये मूवी धूम मचाए। कैमरा पर्सन किशन चंद के साथ Shyama Mishra, DD News, Cannes, France.
Uttarakhand के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने चारधाम यात्रा की सुव्यवस्था की कमान अब।